आइए आज आपको हम कोपिन बनाना सिखाते हैं और ऐसी चीज़ आप घर में दो मिनट में बना सकते हैं। कोई भी कपड़ा घर में हो, ये तो आइए अब आपको हम कोपिन बांधना सिखाते हैं कि कोपिन कैसे बांधी जाती है। ये जो कपड़ा है,
ओम सभी को नमस्ते जी। आज हम लंगोट के या कोपिन के लाभ बताएँगे और आप घर में बड़ी आसानी से बना सकते हैं और बाँध सकते हैं। ऐसे तरीके आपको सिखाएँगे, बाँध के दिखाएँगे। ये भी बताएँगे कि लंगोट में कैसे पेशाब करना है, जब शौच आदि जाओ, लेटरिन आदि जाओ तो तब कैसे करना, वो सारी चीजें आपको आज प्रैक्टिकल में दिखाएँगे। आइए थोड़े से इसके लाभ पर विचार कर लेते हैं। जब हम लंगोट बांधते हैं तो जो हमारे जननांग हैं उनको एक विशेष सुरक्षा मिलती है। हमारा जो अंडकोश है उसको एक विशेष बाहर से ऐसे सुरक्षा मिल जाती है जिससे उसमें तरह तरह के रोगों से हमें बच जाते हैं। मैं एक बात और दावे के साथ कहना चाहता हूं, जिसमें अंडकोशों में जो हमारे जो भाग हो जो छोटे बड़े हो जाते हैं, मैं उसके बारे में भी कहना चाहता हूं। यदि आप लंगोट या कोपिन बांधते हैं तो वो भी कुछ समय बाद ठीक हो जाएंगे। और उसके साथ साथ में भी आप दूध में थोड़ा सा घी और हल्दी का प्रयोग करके शाम को खाएंगे पिएंगे तो उससे भी आपको तुरंत लाभ मिल जाएगा। एक तो लाभ ये है कि आपके जो अंडकोशों हैं उनके आकार ऊपर नीचे नहीं होंगे। और दूसरी, मान लीजिए हम कहीं बाहर गए हुए हैं, अनावश्यक यदि हमारी मूत्रेंद्रिय में तनाव आ जाए तो बड़ा बुरा लगता है, लेकिन यदि आपको लंगोट या कोपिन बंधी हुई है तो वो तनाव नहीं आने देंगे। और ये जो फ्रेंच आदि, मैं इनके पक्षधर नहीं हूं। यदि आप लंगोट बांधते हैं तो आप अपने हिसाब से उसे कड़ा कर सकते हैं, ढीला कर सकते हैं, वो अपने हिसाब से कर सकते हैं। लंगोट 24 घंटे बांध सकते हैं, रात को बांध के सो सकते हैं। मैं कई सालों से लगातार बांधता हूं, तो इसलिए लंगोट जो हमारा शरीर का असली खजाना कहाँ रहता है, अंडकोश में तो रहता है, हमारे शुक्राणु वहीं तो निर्माण होता है। जो असली खजाना रहता है और वहां यदि वो खुला हो तो थोड़ा सी चोट उसको नुकसान है कर सकती है। वो उसको एक सुरक्षा के लिए ऋषियों ने कहा है ब्रह्मचारी कोपिन धारण करे। तो आज कोपिन और लंगोट दोनों आपको सिखाएंगे, दोनों आपको बताएंगे।
पूरा ऊपर से नीचे देखो, ले भाई छोड़ एक बार वीडियो चला दी हैं, चलो चला।
चला दिया। चला दिया।
आइए आज आपको हम कोपिन बनाना सिखाते हैं और ऐसी चीज आप घर में दो मिनट में बना सकते हैं। कोई भी कपड़ा घर में हो, ये तो हमारा जैसे सफेद है, आपका किसी भी रंग का हो, लेकिन वो सूती कपड़ा होना चाहिए। आप कोई भी सूती कपड़ा लेंगे और क्या करेंगे, लगभग आठ उंगल अपने हाथ की ऐसे आठ उंगल देखेंगे, हमने ये लगाया जैसे, या दस उंगल ले लेंगे, चार चार आठ और दो दस, ऐसे इतनी चौड़ाई इसी का ले लेंगे। और इसको किसी कैंची से या हाथ से भी फट जाएगा तो कमजोर है। ऐसे ये फाड़ दिया और ये क्या होगी, ये आपकी कोपिन तैयार हो गई है, जो आपका लंगोट का भी कार्य करेगी। और ये क्या है, ये कोपिन है। अब इसको कैसे बांधना है, कैसे प्रयोग करना है, इसकी लंबाई कितनी होनी चाहिए? लंबाई लगभग सात फुट होनी चाहिए। बच्चों की छोटी भी हो सकती है। मान लीजिए आपके पास इतना लंबा कपड़ा ना हो जिस पर से आप काटें, तो उसके दो हिस्से कर, छोटा है तो उसके दो भाग काट करके उनके जोड़ लें। मान लीजिए छोटा होता तो हम इसके यहाँ पर जोड़ लगा लेते और इससे हम ये पूरा लंबा फिर कर लेते। आइए इसको बांधना कैसे है उसके बारे में भी आपको अब बताते हैं। वीडियो बंद करो भाई। आइए अब आपको हम कोपिन बांधना सिखाते हैं कि कोपिन कैसे बांधी जाती है। ये जो कपड़ा है अब इसको आप इसके बांधेंगे, देखें इसका एक हिस्सा छोटा रखेंगे और एक हिस्सा इसका बड़ा रखेंगे, ठीक दिख रहे हैं भाई। और इस हिस्से की सामान्य गांठ लगाई एक, ऐसे जैसे हम सामान्य गांठ लगाते हैं ऐसे इसमें को एक गांठ लगाई। जो दूसरी गांठ लगानी है, बात आई वो इस कपड़े के लगानी है या ये जो ये कपड़ा है जिसकी जो ये छोटे वाला है ना, इसी को गांठ लगानी दूसरी भी, ऐसे लेके ये ऐसे लिया और जो दूसरी गांठ है इसी छोटे कपड़े के इसी को कैसे लगानी है, ऐसे लेकर के जो गांठ सरकने वाली हो, ये हमने गांठ लगा दी है, ये गांठ हमारी लग गई है ऐसे। अब क्या करना है, अब इसको हम आसानी से इधर उधर कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, देखो इस गांठ लगाने का ये लाभ है कि इस गांठ को हम ऐसे करना, एक बार कैसे सरकाते हैं इसको आसानी से, हाँ इसको आसानी से हम ऊपर नीचे कर सकते हैं। देखो ये, ये इसको आसानी से इसको खींचा जा सकता है, ये ऐसे आसानी से टाइट हो सकता है, ये ऐसे ये कर ली। क्योंकि अब जिस जितना आप टाइट करना चाहें, इतना करना चाहें, जितना भी आप टाइट करना चाहें उस हिसाब से आप इसको खींच लेंगे गांठ को। अब क्या करना है, आपने इस गांठ को पीछे कर देना है। खड़े रहे, खड़े रहे। अब ये पीछे कर ले जाएंगे, आप सामने खड़े हो गए, पीछे करो जैसे पीछे करते हैं। ये इस गांठ को पीछे ले गए। अब देखो ये गांठ अब इन्होंने सरका के पीछे कर ली है। अब क्या करें, जो ये कपड़ा है हाथ से करें, हाथ से इस कपड़े को ये ले गए आगे। दे, देखना, छोड़िए एक बार, छोड़ना। ये जो कपड़ा है ये यहाँ से ये कपड़ा इनको क्या करेंगे, ये आगे ले जाएंगे। ये कपड़े को आगे ले गए। अब क्या करेंगे, अब ये जो कपड़ा आगे आया है, अब बात आया इस इसके हिस्से में ये नीचे को निकालना है कि ऊपर को निकालना है। तो याद रखना पेट के अपनी त्वचा से, खाल से लगते हुए इस कपड़े को निकालेंगे ऐसे, इसमें ऊपर से, और फिर क्या करेंगे, फिर वापस नीचे ले आएंगे।
अब ये जो वापस नीचे आ गया है, अब क्या करना है, अब आप अपने हिसाब से यहाँ टाइट कर लें, जितना आपको ठीक सा लगे, उचित सा लगे, उस हिसाब से टाइट करके फिर आप इसको पीछे ले जाएंगे। ये इसको पीछे ले गए। अब जो पीछे आ गया है, ये पीछे आ गया है, अब इसको क्या करेंगे, फिर ऐसे ही नीचे से अपनी त्वचा से खाल से लगते हुए इस कपड़े को ऐसे निकाल लेंगे। ये ऐसे निकाल लिया, फिर एक बार और निकाल लेंगे, ऐसे निकाल लिया। तो इस तरह ये ये ज़्यादा लंबा लगता है तो इसको कुछ काट लेंगे, ठीक है ना। तो इस तरह आपकी ये कोपिन बंद कर क्या हो जाती है, तैयार हो जाती है। समझ गए ना? जमा आसान है, जमा सरल है। आपके घर में सूती कपड़ा सफ़ेद नहीं है तो लाल, नीला, काला, पीला कैसा ही भी ले लो। वैसे सफ़ेद हो लाल हो तो अच्छा है, कैसा भी आप प्रयोग कर सकते हैं। अब आपको लंगोट बांधना और सिखाते हैं। अब इसको अच्छा, इसमें से पेशाब करना तो कैसे करते हैं वो भी बताते हैं। इसमें जब पेशाब करना है तो ये जो हिस्सा है, दिख रही है ठीक, देखो ये जो उंगली है, मान लीजिए ये कोपिन है और इसके पीछे ये मूत्रेंद्रिय है, ये ऐसे, ठीक है। आप इन दो भागों का प्रयोग करेंगे। इस उंगली को इस कोपिन के नीचे ले जाएंगे <clears throat> और मूत्रेंद्रिय को बाहर निकालकर पेशाब कर लेंगे। फिर एक हाथ से इस अंगूठे से इसको मूत्रेंद्रिय को फिर अंदर कर देंगे। ये तो है पेशाब करने का तरीका, ठीक है। अब आपको शौच जाना है, लेटरिन जाना है, फिर क्या करेंगे, आप पीछे से इसको निकाल लेंगे, पीछे से इसको निकाल लेंगे और आगे से भी फिर क्या करेंगे, जैसे जैसे आगे थी ना, पीछे से निकाली तो ये ऐसे होगी, फिर इसको अब आगे से भी निकाल लेंगे और इसको बंद ही रहने देंगे, इसको ए, एक को बंधा रहने देंगे, इसको बंधा रहे। अब क्या करेंगे, जो ये कपड़ा है इसको अपने चारों तरफ लपेट करके आराम से आप शौच आदि जा सकते हैं, ठीक है। और फिर शौच आदि के बाद फिर इसको खोल करके फिर क्या करेंगे, फिर ऐसे ही खोला और ये पीछे वाला हिस्सा आगे ले आए और फिर ऐसे ही करना, फिर ऐसे ही इसके नीचे को और फिर वैसे ही इसको आगे को हिस्सा पीछा और पीछे से फिर ऐसे आप इसको बांध लेंगे। समझ में आ गई? अब आपको लंगोट और बांधना सिखाते कि लंगोट कैसे बांधना है।
राधू साहब, रेधू साहब।
वीडियो बंद कर दे भाई। पीछे ले जाकर आगे इनकी दो जो हैं इनकी गांठ मार लेंगे। और जो पीछे ये है, पीछे जो ये भाग है, इसको क्या करेंगे, फिर ऐसे ही आगे ले जाएंगे, आगे ले गए और आगे फिर क्या करेंगे, इसको इसके नीचे से निकालेंगे, इसके नीचे से निकालेंगे।
ऐसे नीचे से निकाल लिया और इसको फिर अपने हिसाब से अपनी मूत्रेंद्री पर ढक लेंगे ठीक से। और फिर जो ये निकाला, फिर इसको वापस कहाँ ले जाएंगे, फिर वहाँ नीचे से पीछे ले जाएंगे और पीछे ले जा करके इसको यहाँ पर ऐसे टांग लेंगे। तो ये आपका लंगोट बंध जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ठीक ठीक समझ में आई होंगी। फिर भी ना समझ में आई तो कमेंट करके बता देना, तो आपको ज़रूर इसका समाधान बताने का प्रयास करेंगे। और ब्रह्मचारियों, लंगोट बांधना शुरू कर दो, ना तो।